मंगल ग्रह का यात्री कृष्ण चंदर मंगल ग्रह की उच्च सलाकार समीती की गुप्त बैठक शुरू हुई आज एक भी सदस्य अनुपस्थित नहीं था क्योंकि मंगल का यात्री प्रथम बार धर्ती पर 11 महिने बिता कर लोटा था आज वो अपनी रिपोर्ट पेश करने वाला था सलाकार समीती के अध्यक्ष के दिमाग ने उसके शरीर के अंदर लगी घड़ी से मालूम किया मंगल ग्रह में घड़ी कलाई पर बांधी नहीं जाती मंगल निवासी के शरीर में दिल के स्थान पर एक घड़ी होती है वो टिक टिक करके वक्त बताती रहती है इसलिए किसी मंगल निवासी को किसी दूसरे से वक्त मालूम नहीं करना पड़ता अब सलाकार समीती के अध्यक्ष को मालूम हो गया कि रिपोर्ट पेश करने का वक्त आ गया है तो उसने कहा मंगल में हमारी तरह नाम नहीं होते वहां हर मनुष्य अपने शरीर से एक विशेश प्रकार की विध्युत तरंग निकालता है पैदा होते ही उस मांगलिक बच्चे की विध्युत तरंग मालूम कर ली जाती है वो वेवलेंथ हमेशा दूसरे प्राणी की वेवलेंथ से थोड़ी भिन्न होती है इसलिए मंगल निवासियों के नामों में किसी प्रकार की गड़बड हो ही नहीं सकती दश्मलाव शुन्य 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 तीन दो ने अपने सीने पर लगा हुआ एक बटन दबाया बटन दबाते ही उसका सीना खुल गया सीने के अंदर एक टेप रिकॉर्डर रखा हुआ था बहुत ही छोटा और इसी टेप रिकॉरडर के साथ एक माइक्रोफोन भी लगा हुआ था दश्मलाव शुन्य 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 तीन दो ने सीने में हाथ टाल कर माइक्रोफोन निकाल कर अपने मुँँ में फिट कर लिया मंगल निवासी सिर्फ माइक्रोफोन की जरीए बात करते हैं और इस संबंद में वो हिंदुस्तानी नेताओं से बहुत मेल खाते हैं जैसे ही दश्मलव शुन्य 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 तीन दो ने बटन दबा कर अपना सीना खोला मंगल में प्रतेक प्राणी हर दूसरे प्राणी की आवाज अपने टेप रिकॉर्डर में सुरक्षित करता रहता है इसलिए मंगल में कोई जूट नहीं बोलता दश्मलव शुन्य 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 तीन दो रिपोर्ट पेश करने के लिए कटखरे में खड़ा हो गया उच्च सलाकार समीती का सेकरेटरी भी अध्यक्ष महोदे की आगया से उससे बीच-बीच में जिरह करने के लिए कटखरे के बाहर खड़ा हो गया। अध्यक्ष महोदे की आगया से पूरी की और इसे गुप्त भी रखा। मेरा ग्यान धर्ती के इनसानों के बारे में जो मैंने अपनी ग्यारह महीने की यात्रा के बीच में प्राप्त किया बहुत मनुरंजक है। अब मैं उसे आपके सामने पेश करने की हिम्मत करता हूँ। इसलिए बिचारा लंबी यात्रा से खबराता है और उसे रेल गाड़ी हवाई जहाज और मोटर आदी से तै करता है। पूचा जी नहीं। पर बिचली की लहर बहुत कम होती है। मुझे उनसे मिलने जुलने के लिए अपनी विध्युत शक्ती को बहुत कम करना पड़ा और लगभग प्रत्वी के वासियों की तरह रहना पड़ा। पेफडे क्या होते हैं। उपाध्यक्ष ने पूचा। ये सांस लेने का एक यंत्र है जो हम मंगल वासियों के लिए बिलकुल पेकार है। हमारे यहां तो कोई मंगल वासी सांस नहीं लेता। अध्यक्ष महोदय बोले। समझ नहीं आता कि सांस लेने की जुरूरत क्या है। इसके साथ ही मनुष्य के शरीर में एक मैदा भी होता है। रिपोर्ट पेश करने वाले ने बताया। मैदा? मैदा क्या होता है? उसके अंदर रोटी जाती है। रोटी क्या होती है? जो वो लोग खाते हैं, ये खाते हैं क्या चीज होती है? विवरंदो, अध्यक्ष महोदय और सदस्यगर्ण। प्रत्वी का मनुष्य हमारे मंगल ग्रह से इतना अलग है कि इसे समझाने में मुझे थोड़ा कश्ट होगा। परमानव की सभ्यता और उसकी उनत्ती में और संभव है। उसके भविष्य में ये मैदा इतना महत्वपूर्ण है कि मैं इस पर रोशनी डालना जरूरी नहीं समझता। ये एक शारेरिक यंत्र होता है जो प्रतेक प्रत्वी के निवासी के पेट में होता है। इससे लगी हुई एक नली होती है जो मुँ में खुलती है। इस मुँ में मनुष्य हर रोज दो-तीन वक्त जब वो चाहता है या जब उसे प्राप्त होता है अपने रोज का भोजन इसके अंदर डालता है। ये भोजन वो जमीन पर उगने वाली जाडियों या जानवरों के शिकार करके हासिल करता है। ये ही भोजन उसके मेदे में जाकर उसके शरीर का अंग बन जाता है और उसके शरीर में शक्ति पहुँचाता है जिससे उसका शरीर का एंजन चलता रहता है। अध्यक्ष महोदय इत्मिनान प्रकट करते हुए बोले। लगबग दो फुट चोड़ी एक स्वच जिल्ली है जो सूरज की किर्णों से अपने आप एनरजी प्राप्त करती है जैसे जमीन पर हरे पत्ते हासिल करते हैं। मंगल वासियों की यही जिल्ली इस एनरजी को प्राप्त करके सारे शरीर में पहुँचा देती है। इसलिए मंगल ग्रह पर बूखे मन की कोई समस्या है ही नहीं। धर्ती पर मनुष्य के लिए अपने जीवन की समस्या सबसे बड़ी समस्या है। मेदे को भरने के लिए वो खाना कहां से लाए, किस से छीने, प्रकृती से, की समाच से, किस तरीके से, सचाई से, की जूट से, की छलकपट से, और किन साधनों से प्राप्त करे। अर्थात खेती बाड़ी से, तीर कमान से या राइफल से, और किन से धानतों पर, अर्थात अपने खेत में हल चलाकर, या किसी दूसरे की खेती बाड़ी लूट कर, अपने देश में रहकर, या किसी दूसरे देश पर अपना अधिकार जमा करके, अपनी मेहनत से हासिल करे यह लूट मार करके, मानविय सभ्यता के उतार चड़ाओ, उसके कल्चर की उँच नीच, सभी इस एक समस्या से पैदा होती है. भूख यही भूख उसे मंगल तक पहुचा दे, मेरा विचार है कि मानव के शरीर में मेदा उसके दिल से भी ज्यादा महत्वपून है. यह दिल क्या होता है? एक मंगल वासी ने पूछा. जमीन से आने वाले मंगल वासी ने बताया. यह दिल तो आज तक मेरी समझ में नहीं आया. प्रत्वी पर लोग दिल देते हैं, दिल लेते हैं. वहाँ दिल आ जाता है, दिल रोता है, दिल लूटा जाता है, दिल तूट जा दिल में बहार आती है, दिल वीरान होता है, दिल खुश होता है, दिल बरबाद होता है, एक बार तो मेरे पड़ोसी के एक नौजवान लड़के ने दो दिन तक खाना नहीं खाया, दिन रात ठंडी सासे भरता और रोता, जब मैंने उससे पूछा कि तुम्हें क्या हुआ है, तो पड़ोस की एक औरत का नाम लेकर बोला, मैं उसको दिल दे चुका हूँ, मैंने फॉरन उसकी शरीर को टटोल कर देखा, दिल मौजूद था और बड़े नियम से धड़क रहा था, मुझे उस लड़के के जूट पर बढ़ाश्चर हुआ, यही आज तक अपनी 11 महीने क की यात्रा में मुझे पता ना चल सका कि इनसान का दिल है कहां, अर्थात वो दिल जिसकी तरफ वो बार बार अपनी बातचीत के बीच इशारा करता है, वो दिल है कहां, उच्छ सलाकार समेती के सेकरेटरी ने रिपोर्ट करने वाले से पूछा, अच्छा, अभी तुमने क आखें रोशन हो गई, वो बोला, श्रीमान, अगर मुझसे कोई पूछे कि तुमने जमीन पर सबसे विचित्र वस्तू क्या देखी, तो मैं कहूंगा औरत, मगरी औरत है क्या, एक मांगलिक वेज्ञानिक ने प्रश्न किया, वो मैं से है या सै से, वो अपने विश्वास क अपनी आदत में से है, और हर इनसान की जीवन संगिनी है, भाई मुझे तो कुछ समझ नहीं आया, मांगलिक वेज्ञानिक ने इनकार से सिरहला कर कहा, कुछ और बताओ, अब कैसे बताओ, रिपोर्ट पेश करने वाले ने आगा पीछा करते हुए कहा, पहली बार उसके च शादिया नहीं होती, क्योंकि वहाँ औरते ही नहीं होती, इसलिए शादी किस से हो, बच्चे एक विचित्र क्रिया से पैदा होते हैं, हर चौथे साल, एक मंगलवासी के मूँ से एक विचित्र सी राल निकलती है, जब उस राल के निकलने का समय आता है, तो मंगलवासी के सर में बहुत सोरों का दर्द होने लगता है ये दर्द उस राल के निकलने का सूचक मातर है जिस समय मंगलवासी के सर में ये दर्द उठता है उसे फौरन किसी पास के अस्पताल में ले जाया जाता है जहां उसके कंट से निकलने वाले थूख को एक मिट्टी के गमले में सुरक्षित कर लिया जाता है इस मिट्टी के गमले से नया मंगलवासी पैदा होता है और 18 महीने तक इसी गमले में बढ़ता रहता है जब वो संपूर्ण हो जाता है तो उसकी जड़ें सूख जाती है और वो एक दम से छलांग मार कर गमले से बाहर निकलाता है और इस तरह वो अपने जीवन की नई माया शुरू करता है क्या बताओं श्रीमान वो मंगलवासी जो रिपोर्ट पेश कर रहा था अपने चारों हाथ मलते हुए बोला एक औरत मुझ पर रीज गई थी मगर मेरे फोटोन रॉकेट में इतनी जगा न थी वरना मैं उसे अपने साथ ले आता औरत भी एक तरह की मनुश्य होती है मगर उससे ज्यादा प्यारी, ज्यादा लुभावनी, ज्यादा जगडालू, मगर श्रीमान बहुत अच्छी लगती है आखों को भी, कानों को भी और सूंगने में भी अजीब सी भीनी-भीनी सी गंदाती है उसके पास मेरा तुझी चाहता था कि हर वक्त उससे सूंगता रहूं, क्या मंगल के फूलों से भी अधिक महक रहती है उसमें अरे श्रीमान, किसी फूल में ऐसी महक नहीं होती, जैसी औरत के बदन में होती है, क्या तुमने उसे खा कर देखा था? मांगलिक वvyग्यानिक ने पूछा, औरत को खाते नहीं है श्रीमान, उससे प्रेम किया जाता है प्रेम, यह प्रेम क्या होता है, शरीमान ये प्रेम भी बड़ी विचित्र चीज है मैं इसे बयान ही नहीं कर सकता, क्योंकि हमारे यहां प्रेम होता ही नहीं सिर्फ कर्तव्य होते हैं, कर्तव्य तो आप समझते हैं इसलिए कि बाप 18 महीने अपने बेटे के गमले की निगेबानी करता है, मगर ये उसका कर्तव्य है, हर मंगलवासी का कर्तव्य है, मगर वो मंगल से प्रेम नहीं करता, प्रेम की भावना को आप नहीं समझ सकते. एक गाओं में में दो सपता रहा, जिस किसान के यहां में महमान रहा, उसकी लड़की गाओं के एक नौजवान लड़के से प्रेम करती थी, वो किसान बहुत घरीब था, उसके यहां सिर्फ एक वक्त का खाना पकता था, तो भी वो लड़की उससे प्रेम करती थी, और और तये कर दी, शादी के दिन उस लड़की ने गाओं के कुए में छलांग लगा कर अपनी जान दे दी, जान दे दी, बहुत से मंगलवासी चिल्ला उठे, क्यों, जान क्यों दे दी, क्योंकि उसे उस लड़की से प्रेम था, प्रेम एक बहुत गहरी भावना है, और उसका प्रत्य करतव्य भिन्न होता है, उस करतव्य में एक ठंडक सी होती है, एक तरह की विशिष्ट गंधाती है, हर काम में, अमल में, मगर प्रेम चीज ही और है, वहां मर्द औरत से, औरत मर्द से, दोस्त दोस्त से, मा बेटे से, बेटा अपने देश से, एक देश दूसरे द बार शकले हैं, मगर मानसिक प्रेम की लगन बहुत गहरी होती है, और इंसान को बहुत दूर और बहुत आगे तक ले जा सकती है, ये एक ऐसा नर्म, गर्म और गहरा रिष्टा है, जिसमें एक मर्द दूसरे मर्द की ओर ऐसे खिचता है, जिसे एक एटमी कंड दूसरे एटम जो उसने मुझे जमीन से चलते वक्त हुस्से में दिया था, ये ओरत मुझसे प्रेम करती थी, और उस ओरत की प्रेम की महक इस रुमाल में अब तक बसी हुई है, इसे थोड़ा सूंगी, अध्यक्ष ने उस रुमाल को अपनी नाक से लगाया, थोड़ी समय के लिए उसकी आखें अपने आप बंध हो गई, कुछ खणों के बाद उसने आखें खोल कर कहा, इसमें तो बादलों की महक है, अध्यक्ष ने वो रुमाल उपाध्यक्ष को दिया, उसने उसे सूंगा, और सूंग कर कहा, नहीं, इसमें तो स्वपनों की महक है, उसने ये रुमाल अपने पास बैठे हुए मंगलवासी को दिया तो उसने सूंकर कहा घलत इसमें तो इंद्रधनुष की महक है चोथे ने कहा इसकी खुश्बू मुझे उस आरंभ की याद दिलाती है जब मेरा बदन भी सूरज का एक कन था रिपोर्ट पेश करने वाले ने कहा औरत सूरज भी है और बादल भी वो इंद्रधनुष भी है और स्वपन भी वो एक अपूर्व और विचित्र वस्तु है हॉल में लंबा सन्नाटा चा गया दश्मलव शून्य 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 तीन दो का चहरा अजीब सी यादों में खोया हुआ था अतह अध्यक्ष ने मौन को हुए कहा मगर वहां के बारे में तुमने कुछ नहीं बताया दश्मलव शून्य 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 तीन दो का चहरा ये प्रश्न सुनकर गर्व से तन गया मैं बड़े गर्व के साथ ये कह सकता हूँ कि धरती पर रहने वालों का रदय इतना पका नहीं है इतना आधनिक तम में भी कितनी ही तुरुटिया नजर आती हैं वहां हमारी तरह का नियम है ही नहीं हमारे यहां किसी के लिए गलती करने की कोई संभावना ही नहीं है लेकिन वो लोग अपने ग्यानी और विग्यानिक शेत्र में अभी हमसे बहुत पीछे हैं वो बहुत गलतिया करते रहते हैं हमें उनसे किसी तरह का कोई खत्रा नहीं और यही मेरी रिपोर्ट का सारांश है दश्मलव शून्य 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 तीन दो ने बड़े गर्व से ये एलान किया और सारा हॉल तालियों से गुंज उठा मगर उच्च सलहकार समिती के अध्यक्ष का चहरा पील रखता है तो हमें सबसे बड़ा खत्रा उसी से है ऐसा इनसान एक दिन जरूर मंगल ग्रह को भी विजय करेगा